तो गाइस मैं हूं अंकित और आप देख रहे हैं Wrestling Fans Network. दो बड़ी न्यूज़ जस्ट WWE ने कंफर्म करी है, अनाउंस करी है एंड इसके ऊपर हम लोग थोड़ा डिटेल में बात करेंगे कि इससे क्या अफेक्ट पड़ सकता है क्या नहीं। एक तो ये कि मंडे नाइट रॉ का फ्यूचर जो है वो हो चुका है कंफर्म। मंडे नाइट रॉ आगे कैसे वर्क करने वाली है कैसे नहीं एंड कैसे ये इंडियंस को अफेक्ट कर सकती है, ये बातें मैं आपको बताने वाला हूँ। साथ में रॉक के बारे में हम लोग बात करेंगे जो कि एक्चुअली में हेड ऑफ the table बन चुके हैं। ये दो बहुत ही मेजर न्यूज़ है तो इसके ऊपर थोड़ा अच्छे से बात करते हैं। बाकी अपडेट्स इसके बाद हम लोग अगली वीडियो में कवर करेंगे। पहले हम लोग शुरू करते हैं अपनी बातों को मंडे नाइट रॉ से। अब देखो ये बहुत ही ज़्यादा समझने वाली चीज़ है, आपको बहुत डिटेल में घुस के इसको समझना पड़ेगा। ट्वीट्स निकल के सामने आए हैं WWE की तरफ से। WWE की तरफ से पहले ऑफिशियल ट्वीट ये वाला निकल के सामने आया जहाँ पे WWE कहती है WWE Raw is coming to Netflix starting in January 2025। Netflix will exclusively stream Monday Night Raw in the US, Canada, UK and Latin America every single week all year long. तो यहाँ पे इन्होंने बताया है कि मंडे नाइट रॉ से नेटफ्लिक्स पे आपको देखने को मिलेगी, यानी कि 2025 जनवरी से ये चीज़ स्टार्ट होने वाली है जब ये मंडे नाइट रॉ को स्ट्रीम करेंगे US, UK, Canada and Latin America में हर एक एपिसोड पूरे साल भर। अब मैं आपको थोड़ा डिटेल में जाके बताता हूँ कि वेबसाइट पे इन्होंने क्या लिख कर रखा है, जो मेजर पॉइंट है वो मैं आपको बताता हूँ। मेजर पैराग्राफ कहा गया है, Beginning in January 2025, Netflix will be the exclusive new home of Raw in the US, Canada, UK and Latin America, among other territories, with additional countries and regions to be added over, over time. Likewise, as part of the agreement, uh, Netflix will also become the home for all WWE shows and specials outside the US as available, inclusive of Monday Night Raw and WWE's other weekly shows like SmackDown and NXT, as well as the company's premium live events including WrestleMania, SummerSlam and Rumble, Royal Rumble. That means WWE's award-winning documentaries, original series and forthcoming projects will also be available on Netflix internationally beginning in 2025. अब क्या है इसका मतलब क्या नहीं वो मैं आपको समझाता हूँ। देखो पूरी कहानी कुछ ये है कि मंडे नाइट रॉ को यूएसए नेटवर्क पर से हटना था। USA network Monday Night Raw को आगे कैरी करके नहीं लेके जाना चाहती थी। अब ये चीज़ मैं आपको पिछले बहुत टाइम से बताते आ रहा हूँ, तो बिल्कुल वही हुआ है। लेकिन अभी रिसेंट में हमने सुना था कि डिज्नी पे मंडे नाइट रॉ जा सकती है, या नहीं तो हो सकता है कि ये लोग जा सकते हैं प्राइम वीडियो पे, या नहीं तो हो सकता है कि W B D T V network पे जा सकते हैं। प्राइम वीडियो के चांसेस रिसेंट में बहुत बढ़ गए थे, लेकिन वहाँ पे ना जाके एक दूसरे ओ टी टी प्लेटफॉर्म पे ये लोग जा रहे हैं जो कि है नेटफ्लिक्स। अभी रिसेंट में नेटफ्लिक्स की पॉपुलैरिटी थोड़ी सी कम हुई है, तो शायद नेटफ्लिक्स ने इतना बड़ा हाथ इसलिए मारा है। अब ये इंडिया को कैसे अफेक्ट कर सकता है वो मैं आपको बता दूं, लेकिन उससे पहले मैं आपको ट्रिपल एच का ट्वीट दिखा देता हूं कि ट्रिपल एच क्या कहते हैं इसके बारे में। ट्रिपल एच ट्वीट को कोट करते हैं, कहते हैं this partnership is one that will break new ground and take W W to to new heights, I am sorry to new heights.
Thrilled to bring Monday Night Raw to Netflix coming January 2025, now we change the game. तो शायद ये हो सकती है tag line now we change the game. तो ट्रिपल एच जो इस पार्टनरशिप को लेकर काफ़ी एंटिसिपेटेड है, एक्साइटेड है एंड कहते हैं कि बहुत सारे रिकॉर्ड्स वगैरह एंड बहुत सारी भयंकर चीज़ें आपको इस पार्टनरशिप के बाद देखने को मिलेगी। एंड कहते हैं now we change the game कि अब बदलेगा गेम, अब बदलेगा समय। अब मैं आपको बता दूं कि इंडिया पे इसका क्या अफेक्ट पड़ सकता है, पड़ेगा भी या फिर नहीं, या फिर कैसे पड़ सकता है। अब देखो अभी के हिसाब से इंडिया पे तो एज सच कोई अफेक्ट नहीं पड़ेगा, नेटफ्लिक्स पे ये लोग जाएंगे भी, इसके बावजूद भी सोनी नेटवर्क पर हमें चीज़ें देखने को मिलेगी। अब सोनी लिव पे आप देख सकते हो, साथ में आप लोग देख पाओगे WWE के सारे शोज़ को टीवी पे जैसे आप देख पाते हो यूजुअली। तो अपने लिए सारी चीज़ें यूजुअल रहेंगी, लेकिन अभी के लिए, अभी के लिए इससे क्या मतलब मेरा, ये जो सोनी वाली डील है एट सम पॉइंट जाके WWE के एक्सपायर होगी एंड उस समय हो सकता है कि WWE अपनी डील सोनी के साथ रीन्यू ना करे। ये प्योर एजम्पशन है, क्यों है वो मैं आपको बता दूं। पहले WWE जो है WWE नेटवर्क को काफ़ी ओवर प्राइस्ड रखती थी, बहुत ज़्यादा ओवर प्राइस्ड, इसलिए इंडिया में लोग मोबाइल फ़ोन पर उसे नहीं देख पाते थे, सिर्फ टीवी पर ही देखते थे। लेकिन धीरे धीरे टाइम चेंज होते गया तो उसके बाद WWE नेटवर्क जो है सोनी लिव के ऊपर आ गया एंड सोनी वालों ने प्राइसिंग काफ़ी कम कर दी इंडिया के हिसाब से, इंडिया के लिए बेनिफिशियल हो गया वो। तो अब सोनी लिव पे बहुत सारे लोग एक्चुअली देखते हैं एंड बहुत चीप है एक्चुअली में वो, तो इसलिए अब सोनी का इससे प्रॉफिट भी हो गया एंड WWE को एक OTT platform भी मिल गया इंडिया में अपने शोज टेलीकास्ट करने के लिए। लेकिन अब मैं आपको बता दूं क्योंकि WWE अब खुद डेवलप हो हो के नेटफ्लिक्स पे जा चुकी है एंड because Netflix India में काफ़ी पॉपुलर है, तो अब WWE को सोनी लिव की ज़रूरत नहीं है। एंड मंडे नाइट रॉ वहाँ पे यूएस में एंड यूके वगैरह में जो भी कंट्रीज मेंशनड है वहाँ पे अब सिर्फ और सिर्फ आपको देखने को मिलेगा नेटफ्लिक्स पे ही। तो अब ये चीज़ धीरे धीरे अगर पॉपुलर होगी तो इंडिया में भी जरूर आएगी एंड हो सकता है कि may be WWE O T T deal के लिए पिक करे नेटफ्लिक्स को। तो सोनी नेटवर्क तो आपको टीवी पे शायद देखने को मिलेगा ही WWE शोज को टेलीकास्ट करते हुए, लेकिन आने वाले टाइम में सोनी लिव वाली जो चीज़ है वो नेटफ्लिक्स में बदल सकती है, क्योंकि WWE इतना झंझट क्यों करेगी अगर उनकी मेन डील नेटफ्लिक्स से हो ही गई है तो फिर इंडिया में सोनी लिव क्यों ये वो। तो ये एजम्पशन है अभी के हिसाब से। साथ में एक और चीज़ मैं यहाँ पे ऐड करना चाहूँगा कि यहाँ पे लिखा गया था वेबसाइट के ऊपर कि ये चीज़ जो है ना, जैसे US UK Latin America mention कराया गया कि यहाँ पे अप्लाई होगी, तो इसमें और भी कंट्रीज धीरे धीरे ऐड होगी। तो मे बी एक और ये भी है चांस कि शायद ये आपको ऐड होते हुए दिख जाए। हो सकता है कि WWE जो है कुछ और ऐड करे कंट्रीज जिसमें शायद इंडिया भी, हालांकि उसके चांसेस कम है, लेकिन हो सकता है। तो ये शेयर पॉसिबिलिटी है अभी के हिसाब से अच्छी खासी। तो मेन यही है कि मंडे नाइट रॉ जाने वाली है नेटफ्लिक्स पे अगले साल जनवरी से एंड वहाँ से आपको कुछ और नए चेंजेस WWE के अंदर देखने को मिल सकते हैं, because OTT पे चीज़ें थोड़ी ज़्यादा अनसेंसर्ड हो जाती है। आ, आगे बढ़ते हैं गाइस, बात करते हैं एक और बहुत ही मेजर स्टोरी के बारे में एंड ये है The Rock को लेके। The Rock actually बन चुके हैं हेड ऑफ द टेबल. उन्होंने कहा था कि क्या मुझे हेड ऑफ द टेबल पे बैठना चाहिए एंड एक्चुअली वहाँ पे बैठ भी चुके हैं बिकॉज रॉक हो चुके हैं एक तरीके से WWE के owner and I am not joking, ये एक्चुअली में रियल है। रॉक एक्चुअली में WWE के ओनर्स में से एक हो चुके हैं। अभी टीकेओ ग्रुप की तरफ से एक अनाउंसमेंट निकल के सामने आई, इन लोगों ने एक ट्वीट करा जो कि मैं आपको सबसे पहले ट्वीट दिखा देता हूँ। यहाँ पे टीकेओ वाले क्या कहते हैं, ट्वीट करके कहते हैं TKO appoints Dwayne Johnson to board of directors. इसके बाद इस पर थोड़ी सी और लाइट स्प्रेड करते हैं ट्रिपल एच, कहते हैं कोट करके, an incredibly exciting day for our business, TKO group continues to grow bigger and better every day, welcome to the team the Rock. तो यहाँ पे रॉक जो है टीकेओ के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स हो चुका है। अभी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल नहीं है WWE से, लेकिन हाँ इसका मतलब है कि अब उनका influence W W U F C दोनों पे होगा because T K T K O I am sorry एक मर्जर है W W U F C दोनों के लिए। अब एक तरीके से रॉक को ओनरशिप मिल चुकी है दोनों कंपनीज की काफ़ी हद तक, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स में वो शामिल हो चुके हैं। तो आपको याद होगा कि एक टाइम में जब WWE बिकने वाली थी, रूमर्स आ रहे थे, तो वहाँ पे रॉक का भी नेम पिच किया गया था कि रॉक हो सकता है खरीद लें। बहुत सारे फैंस चाहते थे कि ऐसा ही हो कि रॉक खरीद लें, लेकिन रॉक ने खरीदा तो नहीं बढ़ा, रॉक हो चुके हैं बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स में शामिल। एंड रिसेंट में काफ़ी ट्वीट्स करे थे रॉक ने टीज करते हुए कि वो WWE के अंदर वापस आ चुके हैं, तो वो दोनों तरीके से आ चुके हैं। एक तो भाई इन रिंग एक्शन में भी मोस्ट प्रोबेबली, एंड अभी बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स के तौर पे WWE के अंदर उनका एक मैसिव इन्फ्लुएंस भी होगा। तो रॉक आ तो चुके हैं जरूर से, हेड ऑफ द टेबल पे बैठ भी चुके हैं, लेकिन क्या इसका अफेक्ट पड़ने वाला है मैच वगैरह पे, क्या वो रोमन को फेस करेंगे या फिर नहीं? देखो अभी के हिसाब से इससे चांसेस और ज़्यादा बढ़ चुके हैं कि रॉक हो सकता है कि रोमन को फेस करें, क्योंकि स्टोरी के अंदर इस चीज़ को भी इन्वॉल्व करा जा सकता है। ये हेड ऑफ द टेबल वाली चीज़ रॉक कह सकते हैं कि तो अब उस कंपनी के अंदर काम कर रहा है जिसको मैं ओन करता हूँ एक तरीके से, तो ये चीज़ स्टोरी के अंदर भी WWE चाहे तो कन्वर्ट कर सकती है। लेकिन हाँ अभी रॉक की इतनी ज़्यादा इन्वॉल्वमेंट हो चुकी है WWE के अंदर, तो पॉसिबिलिटी और इंक्रीज हो जाती है कि हो सकता है कि रॉक रोमन का मैच होने वाला हो। एंड रॉक अभी इतना ज़्यादा इन्वॉल्व हो ही चुके हैं WWE के अंदर, तो एक फाइनल मैच या फिर जो भी कह लो ये वाला मैच रॉक डिलीवर करते हुए देखने को मिल सकते हैं। तो अभी के हिसाब से एक बड़ी न्यूज़ है, आपके थॉट्स क्या हैं कमेंट करके बताना। सिर्फ ये नहीं बल्कि दो बड़ी न्यूज़ है, एक तो मंडे नाइट रॉ वाली भी, तो क्या थॉट्स है कमेंट करके बताना जरूर से फॉर श्योर। बाकी फिलहाल के लिए इस वीडियो के लिए यही कुछ है, यही दो मेजर न्यूज़ है। एंड अगर आपको लगता है कि आ, कुछ कंफ्यूजन है, कोई आपके मैसिव क्वेश्चन है जो कि आंसर करने जरूरी है, कोई डाउट्स है, तो आप लोग कमेंट कर सकते हो, बाकी लोग हेल्प कर सकते हैं एंड I will help also. मुझे अगर दिखा तो मैं फॉर श्योर उसका आंसर करने की कोशिश करूँगा। अगर आपके कोई डाउट्स है तो कॉमेंट कर देना। फिलहाल के हिसाब से यही कुछ है इस वीडियो के लिए गाइस, यही कुछ है अपडेट्स। एंड अगली अपडेट वीडियो के अंदर मिलेंगे जिसमें नॉर्मल अपडेट्स है, ये थोड़ी हीटेड अपडेट्स थी। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें चैनल को, ताकि आने वाले टाइम में आपको और भी ऐसे ही WWE की न्यूज़, रूमर, अपडेट सब कुछ टाइम टू टाइम मिलते रहे। फॉलो कर सकते हैं आप लोग मुझे इंस्टाग्राम, ट्विटर पे, लिंक आपको मिल जाएगी डिस्क्रिप्शन में। ज्वाइन कर सकते हैं Whatsapp channel को, उसके भी लिंक आपको मिल जाएगी डिस्क्रिप्शन के अंदर ही। मिलते हैं अपनी नेक्स्ट ऑफर काफ़ी इंटरेस्टिंग वीडियो में।